Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान RAS Pre भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों सामान्य ज्ञान एवं सामान्य विज्ञान के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें दोस्तों अपने चार मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें पांचवा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों परीक्षा में जाने से पहले इन पांच मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो आपको अवश्य देकर जाना है। दोस्तों परीक्षा तिथि आप सभी को पता है, सत्ताईस अक्टूबर को यह परीक्षा लगने वाली है। टोटल 150 प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं, ठीक है। पूर्णतः नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है। हूबहू आपको ऐसा ही पेपर है वो परीक्षा में देखने को मिलेगा। आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, RAS Pre Model Paper के नाम से वह फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहां जाके पिछले जो चार मॉडल पेपर है उनका टेस्ट जरूर देकर जाएं, ठीक है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न मॉडल पेपर नंबर पांच का। देखिए, सुमेलित करें, एक तरफ जनजाति है दूसरी तरफ स्थान है। अपने को बताना है कि दोस्तों कौन सी जनजाति है वो कहां पर निवास करती है। यहां पर देखिए गरासिया जनजाति है, ये दोस्तों आबू रोड क्षेत्र है सिरोही में ये निवास करती है, बिल्कुल सही है। डामोर क्षेत्र ये दोस्तों सॉरी डामोर जनजाति है, ये सीमलवाड़ा क्षेत्र में निवास करती है ये, ठीक है। और सहरिया जनजाति किशनगंज बारा और सासी जनजाति है ये भरतपुर में पाई जाती है, यानी कि रही रहती है। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें सारे के सारे हैं वो सही सुमेलित हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर एक दो तीन चार हो जाएगा, यानी कि ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें सेकंड नंबर प्रश्न, नोहर तहसील हनुमानगढ़ में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? तो कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा मेला, तो गोगा जी का मेला लगता है दोस्तों। इसका C number option right answer हो जाएगा, नोहर तहसील हनुमानगढ़ में, ठीक है दोस्तों, जिसे अपन गोगा मेडी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर भाद्रपद महीने में दोस्तों कृष्ण पक्ष की नवमी को गोगा जी का मेला लगता है। C number option right answer. Next है, सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? तो ये आए थे दोस्तों किसके शासनकाल में? राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय आए थे ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें चार नंबर का प्रश्न है, गणेश्वर का टीला जहां से ताम्रयुगीन अवशेष मिले हैं स्थित है, कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये सीकर जिले के नीम का थाना तहसील में स्थित है ये गणेश्वर। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सीकर जिले में ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट पाँच नंबर का प्रश्न है, राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र था। राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र था तो वो कौन सा केंद्र था? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें बूंदी। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बूंदी। आगे देखिए इसमें उदयपुर के निकट एकलिंग जी का मंदिर किस शासक ने बनवाया था? उदयपुर के निकट एकलिंग जी का मंदिर किस शासक ने बनवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बप्पा रावल ने बनवाया था। किसने बनाया था? बप्पा रावल ने आठवीं शताब्दी में एकलिंग जी का मंदिर का निर्माण करवाया था और उनकी मूर्ति को प्रतिष्ठापित करवाया था। ठीक है, और दोस्तों महाराणा रायमल ने इसे पुनर्निर्मित करवाया था पंद्रहवीं शताब्दी में। और ये मंदिर कहाँ पर है? उदयपुर में। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से किस निर्वाचित सॉरी किस निर्वासित शासक ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया? तो दोस्तों सीधा सा यहाँ पे पूछा गया है कि चावंड को राजधानी है वो किसने बनाया? तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप ने दोस्तों चावंड को अपनी राजधानी बनाई थी कब? तो दोस्तों पंद्रह में। ठीक है, याद रखना पंद्रह ईस्वी में महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी बनाई थी चावंड को। तो इसमें right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें निम्न में से कौन सा नृत्य विशुद्ध रूप से पुरुषों का नृत्य है? बताइए, निम्न में से कौन सा नृत्य विशुद्ध रूप से पुरुषों का नृत्य है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गैर नृत्य। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए रणथंभौर का युद्ध 1301 ईस्वी में निम्न में से किसके मध्य हुआ था? आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, रणथंभौर का जो युद्ध है ये हमीरदेव चौहान और दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के मध्य यह युद्ध हुआ था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें अलाउद्दीन और हमीर के बीच में हुआ था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट में नया नाम है और सूची सेकंड में प्राचीन नाम है। सॉरी, इसमें सूची फर्स्ट में तो आएगा इसमें प्राचीन नाम और सूची सेकंड में आएगा दोस्तों यहाँ पर नया नाम। ठीक है, तो देखिए श्रीपंथ है ये किसका प्राचीन नाम था? श्री संत श्रीपंथ है ये किसका प्राचीन नाम था? तो दोस्तों ये बयाना का प्राचीन नाम था। जांगल प्रदेश है ये किसका प्राचीन नाम था? तो ये दोस्तों बीकानेर का प्राचीन नाम था। भटनेर है ये किसका प्राचीन नाम था? तो ये हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम था। और दोस्तों माध्यमिका है ये किसका प्राचीन नाम था? तो ये दोस्तों नगरी का प्राचीन नाम था। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर एक दो तीन चार हो जाएगा। चारों के चारों इसमें सही सुमेलित दे रखे हैं।
ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए इसमें अकबर के नवरत्नों में राजस्थान के कौन से कवि थे? अकबर के नौ रत्नों में राजस्थान के कौन से कवि थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर के नौ रत्नों में दोस्तों अबुल फजल का संबंध है वो राजस्थान से है। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। इनके दादा थे दोस्तों शेख खिज्र, ठीक है, ये नागौर आकर बस गए थे और इनका जो जन्म है वो अबुल फजल का जो जन्म है ये दोस्तों 1506 ईस्वी में नागौर में ही हुआ था। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्गत किए गए हैं, बताइए। पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र है वो उद्धत किए गए हैं, बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें ये भगवान कृष्ण के जीवन से संबंधित ये चित्र है वो उद्धत किए गए हैं। तो इसमें right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए हाड़ौती बोली राजस्थान के जिस क्षेत्र में प्राय नहीं बोली जाती वह क्षेत्र है। हाड़ौती बोली राजस्थान के जिस क्षेत्र में प्राय नहीं बोली जाती है वह क्षेत्र है, तो वह क्षेत्र कौन सा है? तो वो क्षेत्र है दोस्तों भरतपुर। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा भरतपुर, सॉरी यहाँ पे हाड़ौती बोली, ठीक है, राजस्थान के जिस क्षेत्र में नहीं बोली जाती वह है, तो वो दोस्तों भरतपुर सही है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, इन चारों क्षेत्रों में यह हाड़ौती बोली बोली जाती है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना से किन जिलों को सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है? तो दोस्तों बताइए कौन कौन से जिलों को इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सिंचाई की सुविधा प्राप्त हो रही है? तो दोस्तों देखिए बीकानेर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर, ये जो छह जिले दे रखे हैं यहाँ पर, इन्हें सभी जिलों को दोस्तों सिंचाई की सुविधा है वो प्राप्त हो रही है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, मावठ जिनके द्वारा प्राप्त होती है। तो दोस्तों मावठ है वो किन के द्वारा प्राप्त होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भूमध्य सागरीय चक्रवात। भूमध्य सागरीय चक्रवात से ये दोस्तों मावठ होती है, ठीक है, जिसको अपन पश्चिमी विक्षोभ से भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, या फिर उत्तरी पूर्वी मानसून भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, सॉरी पस उत्तरी पश्चिमी मानसून, उत्तरी पूर्वी नहीं उत्तरी पश्चिमी मानसून भी बोल सकते हैं। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दोस्तों निम्नलिखित कथनों पर अपने को क्या करना है, विचार करना है। यहाँ पे देखिए किराड़ू शिलालेख में बाड़मेर के परमार शासकों की जानकारी मिलती है।
बिल्कुल साहब मिलती है। यह शिलालेख ग्यारह सौ इकसठ ईस्वी में उत्कीर्ण किया गया था, बिल्कुल किया गया था। दोनों ही कथन है वो सत्य है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ए और बी दोनों इसमें क्या है, सही है। आगे देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान का मरु जिला कौन सा है? राजस्थान का मरु जिला कौन सा है? तो दोस्तों मरु जिला है इसमें बाड़मेर। मरु जिला कौन सा है? बाड़मेर। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है आपको इसमें। आगे देखिए इसमें राजस्थान में सफेद सीमेंट का उत्पादन कहाँ होता है? तो दोस्तों सफेद सीमेंट का उत्पादन गोटन, राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर गोटन में होता है। देखिए शुरुआत में आपको थोड़े प्रश्न इजी जरूर लगेंगे क्योंकि राजस्थान जीके के प्रश्न हैं, और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे सौ के ऊपर पहुंचेंगे तो आपको वहां पर दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही शानदार लेवल के देखने को मिलेंगे। जो उन प्रश्नों को हल करेगा वो ही दोस्तों सिलेक्शन उनका श्योर हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि वो प्रश्न आरएस लेवल के हैं। प्रश्न तो ये भी आरएस लेवल के हैं, लेकिन राजस्थान जीके के प्रश्न हैं जिसलिए आपको थोड़े से ये इजी लग रहे हैं। आगे देखिए, वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम मध्य प्रदेश से होता है और अपना जल खंबात की खाड़ी में उड़लती है? वह है तो दोस्तों देखिए मध्य प्रदेश से तो आती है कौन? माही नदी, और यू का आकार बनाते हुए दोस्तों ये कहाँ पर चली जाती है? खंबात की खाड़ी में। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय का कृषि अनुसंधान निदेशालय कहाँ पर स्थित है? राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय का कृषि अनुसंधान निदेशालय कहाँ पर स्थित है ये? तो ये स्थित है दोस्तों बीकानेर में। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा बीकानेर। आगे देखिए, देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना जिसमें बाघ बगेरे, नीलगाय, चीतल, रीछ, जरख व चिंकारा आदि पाए जाते हैं। देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजनाओं में दोस्तों जिसमें बाघ बगेरे, नीलगाय, चीतल, रीछ, जरख व चिंकारा आदि पाए जाते हैं, सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों रणथंभौर अभ्यारण्य। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा रणथंभौर अभ्यारण्य, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अपने को बताना है कौन सा इसमें सही नहीं है। देखिए रक्षा अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ पर है? तो दोस्तों जोधपुर में है, बिल्कुल सही है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अरबी फारसी शोध संस्थान है, ये कहाँ पर है? ये टोंक में है, बिल्कुल सही है। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ पर है? तो ये बीछवाल में है, बिल्कुल सही है। सुकर फार्म भरतपुर, ये दोस्तों अपना इसमें गलत दे रखा है। दोस्तों सुकर फार्म है ये कहाँ पर है? तो ये अलवर में है। कहाँ पर है? अलवर जिले में है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तेईस नंबर का प्रश्न है, किस नस्ल की भेड़ शेखावाटी क्षेत्र में पाई जाती है जो अच्छी किस्म की ऊन के लिए प्रसिद्ध है?
किस नस्ल की भेड़ शेखावाटी क्षेत्र में पाई जाती है जो अच्छी किस्म की ऊन के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें चोकला। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चोकला। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें किसके उत्पादन में भारत में राजस्थान का प्रथम स्थान है? किसके उत्पादन में भारत में राजस्थान का प्रथम स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम। रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें राजस्थान में इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र स्थापित किया गया है, तो ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इसका कोटा में। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, कोटा में है ये। आगे देखिए पावरलूम उद्योग में प्रथम कंप्यूटर एडेड डिजाइन सेट स्थापित किया गया है। पावरलूम उद्योग में प्रथम कंप्यूटर एडेड डिजाइन सेट स्थापित किया गया है, तो ये स्थापित किया गया है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें दोस्तों भीलवाड़ा में स्थापित किया गया है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? राजस्थान में भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उड़द, उड़द उगाई जाती है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उड़द। आगे देखिए राजस्थान में गांवों को स्वावलंबी बनाने का प्रभावी माध्यम है। राजस्थान में गांवों को स्वावलंबी बनाने का प्रभावी माध्यम है, तो वो माध्यम कौन सा है? तो वो माध्यम है दोस्तों ग्रामीणोन्मुखी आर्थिक योजनाओं का निर्माण। ग्रामीणोन्मुखी आर्थिक योजनाओं का निर्माण ये दोस्तों गांवों को स्वावलंबी बनाने का प्रभावी माध्यम है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्रियान्वित है। संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्रियान्वित है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जनजातीय, मरुस्थलीय एवं सूखाग्रस्त क्षेत्रों में ये प्रणाली है, ये क्रियान्वित है। तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें सौर ऊर्जा उपक्रम क्षेत्र संबंधित है निम्न जिलों से। सौर ऊर्जा उपक्रम क्षेत्र है ये संबंधित है दोस्तों जोधपुर, बाड़मेर और जैसलमेर से संबंधित है ये। तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट इकतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए निम्न में से किसका उत्तरदायित्व राज्य सरकार एवं पंचायती राज संस्थाओं के मध्य करों के बंटवारे हेतु सिद्धांत निर्धारित करना है? बताइए किसका उत्तरदायित्व है राज्य सरकार एवं पंचायती राज संस्थाओं के मध्य विभिन्न करों के बंटवारे हेतु सिद्धांत निर्धारित करना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें राज्य वित्त आयोग। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, राज्य वित्त आयोग। आगे देखिए राजस्थान राज्य की सर्वोच्च न्यायिक संस्था है।
राजस्थान राज्य की सर्वोच्च न्यायिक संस्था है तो वो न्यायिक संस्था कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें उच्च न्यायालय। राजस्थान के तो बात हो रही है यहाँ पे उच्च न्यायालय, भारत की बात करोगे तो सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पे right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में ग्राम पंचायत के उप सरपंच का निर्वाचन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों ग्राम पंचायत के उप सर उप सरपंच का निर्वाचन है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों जो वार्ड पंच होते हैं, ठीक है, उन वार्ड पंचों में से ही दोस्तों एक को उप सरपंच बनाया जाता है, यानी कि पंचों द्वारा अपनों में से, अपने में से ही एक उप सरपंच बनाया जाता है। इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ठीक है, ऑप्शन में भी देखिए कूट भाषा में इसमें पूछा गया है तो वो ही होगा बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, अपने में से ही पंचों में से। आगे देखिए चौंतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से किस राजनेता को अपने जीवन काल में भारत रत्न प्राप्त हुआ? किस राजनेता को अपने जीवन काल में भारत रत्न प्राप्त हुआ? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मोरारजी देसाई को। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मोरारजी देसाई। आगे देखिए, राज्यपाल द्वारा राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है। राज्यपाल द्वारा राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है, सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें हर पांचवें वर्ष में वित्त आयोग का गठन किया जाता है राज्यपाल के द्वारा। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें छत्तीस नंबर का प्रश्न है, सुमेलित करना है। एक तरफ है दोस्तों सूची फर्स्ट में फल है और दूसरी तरफ है सर्वाधिक उत्पादक जिला। दोस्तों आम का सर्वाधिक उत्पादक जिला है वो भरतपुर है। कौन सा है? भरतपुर। और केले का सर्वाधिक उत्पादक जिला है ये बांसवाड़ा है। और संतरे का उत्पादक जिला है वो है दोस्तों झालावाड़। और नींबू का सर्वाधिक उत्पादक जिला है तो वो है धौलपुर। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए डिलाइट ऑफ डियाबिटिक किसे कहा जाता है? बताइए किसे कहा जाता है ये? ये तो सभी को पता होगा। राइट आंसर हो जाएगा मशरूम को कहा जाता है ये। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा की ओर से विकसित संकुल किस्म माही कंचन किस फसल से संबंधित है? कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा की ओर से विकसित सकुशल किस्म माही कंचन किस फसल से संबंधित है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों मक्के से संबंधित है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये मक्के से संबंधित है। आगे देखिए उनचालीस नंबर प्रश्न है, खेत में बीज उड़ने के काम में लाई गई लाई जाने वाली मोटे बांस की नलिका कहलाती है।
खेत में बीज उड़ने के काम में लाई जाने वाली मोटे बांस की नलिका कहलाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ओरनी कहलाती है ये। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ओरनी कहलाती है। आगे देखिए, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? तो दोस्तों राजस्थान का प्रवेश द्वार भरतपुर को कहते हैं। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित किया। तो दोस्तों पता होगा आप सभी को, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल शासक धर्मपाल ने की थी दोस्तों, ठीक है। और यह बिहार राज्य के अंतिचक यानी कि भागलपुर में स्थित है ये, ठीक है। ये जो धर्मपाल है ये पाल वंश का सबसे महान शासक था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर धर्मपाल। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? गौतम बुद्ध की माँ दोस्तों आप सभी को पता है गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईस्वी पूर्व में कपिल वस्तु के लुम्बिनी ग्राम पर हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धोदन था और ये शाक्यगण के मुखिया थे। क्या थे? शाक्यगण के मुखिया थे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए शाक्यगण के तो मुखिया थे, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बताऊं कि देखिए इनकी जो माता थी माया देवी, ये कोलीय वंश की कन्या थी। क्या थी? कोलीय वंश की कन्या थी। अब यहाँ पे देखिए गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो इनका वंश अलग था, कौन सा? कोलीय वंश। और पिता थे शुद्धोदन, ये दोस्तों शाक्य वंश के थे, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर है डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न था। आगे देखिए, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? महावीर का प्रथम अनुयायी है वो कौन था? वो था दोस्तों जमाली। कौन था? जमाली। ये जमाली कौन था? आप सभी को पता होगा दोस्तों, महावीर स्वामी का जो प्रथम अनुयायी है वो उसका दामाद था, और दामाद कौन था? जमाली, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, निम्न में से कौन एक बुद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? निम्न में से कौन एक बुद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा? अंगुत्तर निकाय। बौद्ध ग्रंथ है एक अंगुत्तर निकाय, जिसमें सोलह महाजनपदों की जानकारी मिलती है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें भारत में किस स्थान से मध्य पाषाणकालीन शैल चित्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं? भारत में किस स्थान से मध्य पाषाणकालीन शैल चित्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपने इसमें भीमबेटका की गुफा, ठीक है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है दोस्तों, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है ये भीमबेटका की गुफा। वहां से दोस्तों मध्य पाषाणकालीन शैल शैल चित्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छियालीस नंबर प्रश्न है, बेरोजगार के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? तो रोजगार कार्यालय की स्थापना है वो किसने की थी? याद रखना दोस्तों, फिरोज तुगलक ने दोस्तों एक रोजगार दफ्तर की स्थापना की थी। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें फिरोज शाह तुगलक, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना है आपको। आगे देखिए दोस्तों इसमें सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, देखिए सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी ने किस मुगल सेनानायक के साथ प्रसिद्ध पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? बताइए सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी ने किस मुगल सेनानायक के साथ प्रसिद्ध पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मिर्जा राजा जयसिंह। ठीक है, तो दोस्तों मिर्जा राजा जयसिंह के साथ में दोस्तों ये पुरंदर की संधि हुई थी, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और इस संधि में प्रमुख शर्तों में शिवाजी द्वारा अपने 35 किलो में से 23 किले है वो मुगलों को देना था, और शिवाजी के पुत्र संभाजी को मुगल दरबार में 5000 का मनसब दिया जाना था। ठीक है, यहाँ पर इसका right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 48 नंबर का प्रश्न है, राष्ट्रकूट शासकों को कालानुक्रम में क्रम से स्थान दीजिए। दोस्तों राष्ट्रकूट शासकों को कालानुक्रम में क्रम से स्थान दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहला शासक इसमें कौन सा था? दंती दुर्ग। दंती दुर्ग था दोस्तों 735 ईस्वी से 756 तक। ठीक है, उसके बाद में शासक बना दोस्तों गोविंद सेकंड, और गोविंद सेकंड है ये दोस्तों बना था सात सौ चौहत्तर से 780 तक। ठीक है, उसके बाद में जो तीसरा शासक बना था वो बना था अमोघ वर्ष प्रथम, और ये बना था दोस्तों 814 से 878। ठीक है, और फिर बना दोस्तों कृष्ण द्वितीय, ये बना दोस्तों आठ सौ अठहत्तर से 914 तक। ठीक है, 878 से 914 तक। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा दोस्तों सबसे पहले दंती दुर्ग एक नंबर पे, यानी कि चार, फिर गोविंद दो, फिर तीन एक, चार दो तीन एक, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार दो तीन एक। कौन सा ऑप्शन है इसमें? देखिए इसमें सही नहीं दे रखा है, आपको ए नंबर का ऑप्शन करना है। चार तीन, सॉरी क्या था, इसमें चार, फिर दो, चार, दो, तीन, एक, ठीक है, चार, दो, तीन, एक इसका राइट आंसर होगा। ए नंबर का ऑप्शन इसमें नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, भारत के किस मध्यकालीन शासक ने इक्ता व्यवस्था प्रारंभ की? तो इक्ता व्यवस्था है वो किसने प्रारंभ की? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था है ये प्रारंभ की थी, ठीक है, या, याद रखना। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए आबू का जैन मंदिर किससे बना है? आबू का जैन मंदिर है वो किससे बना है? तो दोस्तों आबू का जो दिलवाड़ा जैन मंदिर है ये संगमरमर का बना हुआ है। इसका निर्माण गुजरात के चालुक्य शासक दोस्तों भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह ने करवाया था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा संगमरमर, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही नहीं है? तो कौन सा इसमें सही नहीं है ये अपने को बताना है। दोस्तों देखिए, बाबर के समय कौन सा युद्ध हुआ? खानवा का युद्ध हुआ, बिल्कुल सही है। हुमायूं ने कौन सा युद्ध किया? तो चौसा का युद्ध किया था। अकबर के समय दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। यहाँ पे जहांगीर बल्ख का युद्ध, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। जहांगीर काफी बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है। 1646 में दोस्तों यह युद्ध हुआ था और ये बल्ख का युद्ध है, ये शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। तो इस प्रश्न का right answer D number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? तो दोस्तों रामचंद्र पांडुरंग है, ये किसका वास्तविक नाम था? ये नाम था दोस्तों तात्या टोपे का वास्तविक नाम था, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और ये तात्या टोपे है, ये नाना साहेब के कमांडर इन चीफ थे। तो इसका right answer Tatya Tope, B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 1907 ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष थे। 1907 ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष थे, तो वो कौन थे बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें R B Ghosh, D number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि रास बिहारी घोष, ठीक है, याद रखना जो सूरत अधिवेशन हुआ था 1907 में, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 54 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? कौन एक सही सुमेलित है ये अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए सिर्फ एक सही सुमेलित है और वो एक सही सुमेलित कौन सा है वो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ एक बार। देखिए रफीक जकारिया, इनकी पुस्तक है दोस्तों the man who divided India.
The man who divided India, ये रफ़ीक जकारिया की पुस्तक है। सी नंबर का ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। बाकी दोस्तों दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है poverty and un British rule in India. Lala Lajpat Rai यहाँ पर क्या दे रखा है? गलत दे रखा है, ठीक है। लाला लाजपत राय ने दोस्तों पुस्तक लिखी थी अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक लिखी थी लाला लाजपत राय ने। और दोस्तों यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस दे रखा है। और दोस्तों बताइए सुभाष चंद्र बोस ने कौन सी पुस्तक लिखी थी, बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इनके सामने guilty man of India's partition, guilty man of India's partition ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों राम मनोहर लोहिया ने पुस्तक लिखी थी। ये कौन सी? ये guilty man of India's partition Subhash Chandra Bose ने नहीं लिखी थी। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित में से किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि डिग्री ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर यानी कि कुलाधिपति पर गोली चलाई थी? बताइए। निम्नलिखित में से किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोलियाँ चलाई, गोली चलाई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीना दास नामक क्रांतिकारी महिला ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर यानी कि कुलाधिपर, कुलाधिपति पर दोस्तों गोली चलाई थी। तो राइट आंसर बीना दास हो जाएगा इसमें, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें छप्पन नंबर प्रश्न है, मुस्लिम लीग द्वारा निम्नलिखित में से किस तिथि को सीधी कार्यवाही दिवस के रूप में निश्चित किया गया था? मुस्लिम लीग द्वारा निम्नलिखित में से किस तिथि को सीधी कार्यवाही दिवस के रूप में निश्चित किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया गया। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा 16 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, सभी को पता है दोस्तों गदर पार्टी की जो स्थापना है वो नवंबर 1913 में हुई थी, ठीक है। तो इस प्रश्न का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों सोहन सिंह भाकना ने सैन फ्रांसिस्को में पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन की स्थापना की थी। इसके द्वारा गदर पत्रिका का प्रकाशन किया गया था, ठीक है। और इसके नाम पर ही इस आंदोलन का नाम है वो गदर आंदोलन पड़ा था, ठीक है। इसके प्रमुख सदस्य भी थे लाला हरदयाल, पंडित काशीराम, भाई परमानंद, करतार सिंह सराभा, रामचंद्र, ये इनके प्रमुख थे, ठीक है। और लाला हरदयाल ने बर्लिन में भारतीय स्वतंत्रता समिति का गठन किया था। यहाँ पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो संयुक्त राज्य अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को में। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और सही उत्तर दीजिए दोस्तों यहाँ पे नीचे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए भारत छोड़ो आंदोलन ये सबके लास्ट में था, ठीक है, तो ये चार नंबर सबके लास्ट में आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको इसमें थोड़ा याद रखना है। तो चार नंबर सब देखिए किस किस में है, तीनों में ही है, शुरुआत के तीनों के अंदर ही, ठीक है। और देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए इसमें असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस, सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा खिलाफत आंदोलन। सबसे पहले कौन सा आंदोलन आएगा? तो दोस्तों खिलाफत आंदोलन आएगा, ठीक है, यानी कि तीन नंबर सबसे पहले, उसके बाद में दोस्तों असहयोग आंदोलन, फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन और फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन, सी नंबर का ऑप्शन है, वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? बताइए, किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो दोस्तों वो है अपना इसमें देखिए, अपने को यहाँ पे कूट भाषा में बताना है क्या? हाँ देखिए, लखनऊ में अपना जीवन खोया था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जनरल जॉन निकलसन, इन्होंने नहीं खोया था, जनरल नील और मेजर जनरल हेवलॉक और सर हेनरी लॉरेंस, इन तीनों ने अपना जो जीवन है वो लखनऊ में खोया था। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो अपना इसमें दो तीन चार, यानी कि सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। दोस्तों चौदह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजों द्वारा दिल्ली पर अधिकार करने के क्रम में जनरल जॉन निकलसन की मृत्यु हुई और लखनऊ में दोस्तों अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दौरान रेजिडेंसी की रक्षा करते हुए sir sir Henry Lawrence, major general Havelock और जनरल नील की मृत्यु हुई थी, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ? ये आंदोलन है ये दोस्तों कहाँ पर प्रारंभ हुआ था? ये दोस्तों मणिपुर में प्रारंभ हुआ था, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें इकसठ नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित किया था? बताइए, निम्नलिखित नेताओं में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जयप्रकाश नारायण ने। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण। बासठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों, देखिए यहाँ पर अपने को बताना है कि कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, कूट भाषा का अपने को उत्तर देना है। और दोस्तों इसमें अगस्त प्रस्ताव, मंत्रिमंडल मिशन की योजना, क्रिप्स मिशन की योजना और वेवेल योजना दे रखी है, ठीक है। अपने को क्या करना है, इनको क्रम वाइज जचाना है। और अगर मैं यहाँ पे आपको क्रम वाइज जचाने के लिए बोलूँ तो दोस्तों सबसे पहले कौन सा आएगा इसमें, तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आएगा दोस्तों अगस्त प्रस्ताव एक नंबर पे, उसके बाद में मंत्रिमंडल मिशन की योजना ये दो नंबर पे, फिर आएगा वेवेल योजना तीन नंबर पे, और सबके लास्ट में दोस्तों क्रिप्स मिशन आएगा उन्नीस सौ बयालीस में। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार इसका राइट आंसर, एक दो सॉरी एक दो चार तीन इसका राइट आंसर, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक युग्म सुमेलित है, कौन एक युग्म सुमेलित है दोस्तों, इसमें देखिए सिर्फ एक ही सही है इसमें, और वो सही है दोस्तों फ्रैंक मोरेस ने। फ्रैंक मोरेस ने जल जवाहरलाल नेहरू ए बायोग्राफी नामक पुस्तक लिखी थी, बाकी तीनों है वो इसमें गलत दे रखे हैं, ठीक है। तो इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें निम्नलिखित शासकों में से किसने विदेशों में आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की थी? निम्नलिखित शासकों में से किसने विदेशों में आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें किसने, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें टीपू सुल्तान ने, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर टीपू सुल्तान ने। आगे देखिए, निम्नलिखित में से वह कौन था जो काकोरी षड्यंत्र कांड में फांसी की सजा से बच गया था? बताइए वह कौन था जो काकोरी षड्यंत्र कांड में फांसी की सजा से बच गया था? दोस्तों बात है 9 अगस्त 1925 की। दोस्तों काकोरी जाने वाली गाड़ी में लूटपाट की थी इन क्रांतिकारियों ने, ये उत्तर प्रदेश के क्रांतिकारी थे और इस घटना को कालांतर में काकोरी कांड के नाम से जाना गया था, ठीक है। और इस कांड में दोस्तों मुख्य अभियुक्त राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, सचिंद्र सन्याल, राजेंद्र लाहिड़ी, चंद्रशेखर आजाद एवं भगत सिंह थे। इन नेताओं पर दो दो वर्ष के मुकदमे चलने के बाद में राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां को फांसी और बख्शी को आजीवन कारावास मिली थी और चंद्रशेखर आजाद पुलिस की एक मुठभेड़ में 27 फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को इलाहाबाद प्रयागराज के अल्फ्रेड पार्क में ये शहीद हो गए थे। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चंद्रशेखर आजाद, ये फांसी की सजा से बच गए थे। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई? तो साम्यवादी सरकार की स्थापना दोस्तों केरल में हुई थी। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, हो जाएगा। आगे देखिए इसमें क्या, यानी कि यहाँ पे देखिए भारत के उच्चतम न्यायालय की स्वायत्तता की रक्षा हेतु क्या प्रावधान है?
अच्छा प्रश्न है दोस्तों, भारत के उच्चतम न्यायालय की स्वायत्तता की रक्षा हेतु क्या प्रावधान है, ये अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है दोस्तों, प्रावधान बताने हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, अपने को कूट भाषा में क्या करना है, उत्तर बताना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसमें देखिए, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय भारत के राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करना पड़ता है, बिल्कुल सही बात है साहब, करना पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों दूसरा सही है, इसमें न्यायाधीशों का वेतन भारत के संचित निधि पर आरोपित होता है, जिस पर विधानमंडल को अपना मत नहीं देना होता है, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सत्य है। बाकी इसमें दूसरा और चौथा है ये गलत दे रखा है, एक और तीन इसमें बिल्कुल सही है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, ठीक है। आगे देखिए, भारत में संसद द्वारा बंधुआ मजदूरी को प्रतिबंधित करने वाला अधिनियम पारित किया गया था वर्ष, तो बताइए कौन से वर्ष में ये पारित किया गया था, ये पारित किया गया था बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में ये पारित किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए यहाँ पे 69 नंबर का प्रश्न है, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में सम्मिलित है? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में दोस्तों कौन से कौन संबंधित है, तो सम्मिलित है, या दोस्तों यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि किससे संबंधित है, तो ये पंचायती राज से संबंधित है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन दे रखे हैं और चारों के चारों पंचायती राज से संबंधित है। दोस्तों तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है। इसके द्वारा संविधान के भाग नौ अनुच्छेद दो सौ तिरालीस कैसे अण तक और दूसरी अनुसूची में इसका प्रावधान किया गया है। तो दोस्तों इस प्रश्न का दोस्तों जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अपना इसमें कौन सा, देखिए कूट भाषा में बताना है मित्रों, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर अपने को कूट भाषा में बताना है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए एक दो तीन, यहाँ पे ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत, सॉरी जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत, ये तीनों इसमें शामिल आते हैं। नगर पंचायत इसके अंतर्गत नहीं आती। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन इसमें सही है, यानी कि बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सत्तर नंबर का प्रश्न है, इनमें से कौन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है? इनमें से कौन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों इसमें बताइए कौन सा इसमें सम्मिलित नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए नीति निर्देशक सिद्धांतों में मद्य निषेध है, काम का अधिकार है, समान कार्य तो समान वेतन है, लेकिन सूचना का अधिकार नहीं है। तो इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। सूचना का अधिकार ये नहीं है इसमें।
आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें सेवेंटी वन नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? तो भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है, तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आप देखिए शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार है, ये भारतीय संविधान के अंतर्गत एक मौलिक अधिकार भी है। और छियासीवें संविधान संशोधन के माध्यम से दोस्तों अनुच्छेद 21 में संशोधन करके दोस्तों 21 से जोड़ा गया था, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ये तो सभी को पता है, सही उत्तर इसमें शिक्षा का अधिकार आएगा, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भारतीय संविधान में संशोधन करके, यहाँ पे देखिए दोस्तों भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये जोड़ा गया था दोस्तों अपना इसमें कब, तो ये 1 अप्रैल 2010 को। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, 1 अप्रैल 2010 को। आगे देखिए एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है और कौन सी क्रिया के बाद में वह अधिनियम बन जाता है, आप सभी को पता होगा दोस्तों, जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे दे यानी कि हस्ताक्षर कर दे उसी समय से वो अधिनियम बन जाता है। राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता है, ठीक है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए कार्डामम पहाड़ियाँ जिनकी सीमाओं पर स्थित है वे हैं, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें केरल एवं तमिलनाडु, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान है ये स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों नागपुर में स्थित है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर नागपुर में। आगे देखिए शारदा सहायक समादेश विकास परियोजना के मुख्य लक्ष्य निम्नलिखित में से क्या है, बताइए, अच्छा प्रश्न है। अपने को दोस्तों कूट भाषा में बताना है। शारदा सहायक समादेश विकास परियोजना के मुख्य लक्ष्य निम्नलिखित में से क्या है? तो यहाँ पे देखिए इसका लक्ष्य कृषि उत्पादन बढ़ाना है, बिल्कुल सही है। बहुफसली खेती द्वारा भूमि उपयोग के प्रारूप को बदलना है, भू प्रबंधन को सॉरी भू प्रबंधन का सुधार करना है, तीनों ही सही है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें दोस्तों डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ये सभी। आगे देखिए 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में न्यूनतम यौन अनुपात पाया जाता है। तो दोस्तों न्यूनतम यौन अनुपात है ये पाया जाता है दोस्तों कहाँ पर, तो ये पाया जाता है दमन एवं दीव में। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दमन एवं दीव में। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 2001 से 2011 के दौरान निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य ने साक्षरता दर में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की? तो किस राज्य ने साक्षरता दर में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए सर्वाधिक वृद्धि की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों बिहार ने की थी। देखिए 2001 में सैंतालीस पॉइंट बारह प्रतिशत थी साक्षरता दर और 2011 के अंदर तिरसठ पॉइंट बयासी थी, यानी कि अंतर है सोलह पॉइंट सत्तर का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, बिहार ने सबसे ज़्यादा तरक्की की थी साक्षरता में। आगे देखिए 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। भारत की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों महाराष्ट्र। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर महाराष्ट्र। आगे देखिए, यदि आप अरुणाचल प्रदेश के तिरप में सूर्योदय पाँच बजे प्रातः पर होता है तो गुजरात में कांडवा में सूर्योदय किस समय पर होगा बताइए। यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए देशांतर स्थिति के अनुरूप तिरप और कांडला में सूर्योदय के समय में दो घंटे का अंतर होगा, यानी कि साढ़े यहाँ पे पाँच बजे हैं तो वहाँ पर लगभग सात बजे गुजरात में सूर्योदय होगा। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 81 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सूची फर्स्ट में नदियां दे रखा है और सूची सेकंड में उद्गम स्थल। नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है वो है अमरकंटक की पहाड़ी मध्य प्रदेश, बिल्कुल सही है। गोदावरी, गोदावरी नदी का जो उद्गम है ये होता है दोस्तों महाबलेश्वर के निकट त्र्यंबक पहाड़ियाँ महाराष्ट्र में, ठीक है, यहाँ से गोदावरी नदी है वो उद्गम होती है। और सतलज, सतलज नदी है ये दोस्तों मानसरोवर झील के निकट तिब्बत से इसका उद्गम होता है। और यहाँ पे यमुना, यमुना का जो निर्माण है वो उत्तराखंड की यानी कि यमुनोत्री हिमनद आप बोल सकते हैं या इसमें उत्तराखंड की हिमनद आप बोल सकते हैं, वहाँ से इसका उद्गम होता है। इसमें दोस्तों चारों के चारों सही सुमेलित हैं। इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे एक दो तीन चार चारों ही क्या है सही सुमेलित हैं। 82 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए दोस्तों कूट भाषा में अपने को यहाँ पर क्या करना है, उत्तर देना है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा इसमें सही है ये अपने को यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको डायरेक्ट कि इसमें कौन सा है वो सही है, ठीक है। देखिए दोस्तों तमिलनाडु ने उन्नीस सौ इकसठ से 2001 की अवधि में नगरीकरण अनुपात में सर्वाधिक वृद्धि अंकित की, बिल्कुल सही बात है साहब की। आगे देखिए भारत में एक नगरीय केंद्र का औसत आकार लगभग पैंतालीस हजार है, ये दोस्तों अपना इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। और नगरीय केंद्रों की सबसे बड़ी संख्या चतुर्थ श्रेणी में आती है, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसमें पहला और तीसरा है वो सही है, दूसरा इसमें गलत दे रखा है और चौथा भी इसमें गलत दे रखा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें एक और तीन सही है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है।
83 नंबर का प्रश्न है, ठीक है, इसको भी अपने को क्या करना है, कूट भाषा में क्या करना है, बताना है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, भारत के उत्तरी शहरी, उत्तरी शहरों में सामान्यतः असंतुलित लिंगानुपात मिलता है। तो दोस्तों इसमें ये गलत हो जाएगा, सामान्यतः असंतुलित लिंगानुपात मिलता है, ये अपना इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। देखिए भारत के पश्चिमी शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों में लघुतर प्रव्रजन होता है, ठीक है, और भारत के पश्चिमी भाग में विकसित शहर जैसे दोस्तों इसमें पुणे, मुंबई, नागपुर, अहमदाबाद, सूरत, जयपुर, इन क्षेत्रों में दोस्तों भारत के अन्य भागों की अपेक्षा कम होता है प्रव्रजन, ठीक है। तो यहाँ पर पहला नंबर का ऑप्शन गलत है। आगे देखिए, पश्चिमी शहरों के केंद्रीकरण के विपरीत पूर्वी शहर बिखरे हुए हैं, बिल्कुल सही है। दक्षिण में श्रम शक्ति में महिलाओं की, ईसाइयों की लघु संख्या तथा उच्च शिक्षा दर के कारण बृहत्तर भागीदारी है, बिल्कुल सही है। दूसरा, तीसरा सही है। चौथा देखिए, पश्चिमी शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों से लघुतर प्रव्रजन होता है, बिल्कुल सही है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो तीन चार, इसमें बिल्कुल सही है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वह है इसमें कुवैत, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कुवैत। नेक्स्ट आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें नब्बे डिग्री पूर्व कटक अवस्थित है, बताइए बताइए नब्बे डिग्री पूर्व कटक अवस्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है भारतीय महासागर में। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 86 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से क्या करना है, सुमेलित करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों सूची फर्स्ट में एटना, ठीक है, ये द्वीप है दोस्तों, बताइए ज्वालामुखी। तो यहाँ पे देखिए एटना ये कहाँ पर है, तो दोस्तों इसमें आपको याद रखना है ये दोस्तों सिलिसी में है, कहाँ पर है, सिलिसी में। और दोस्तों विसुवियस, विसुवियस है ये कहाँ पर है, तो दोस्तों ये जो विसुवियस है ये इटली में है, कहाँ पर है, इटली में। और येरिबस कहाँ है, येरिबस ये दोस्तों राष्ट्रद्वीप में है। और कैटोपेक्सी कहाँ पर है, तो ये इक्वाडोर में है, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार तीन एक दो, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अपना इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है, तो कौन सा एक इसमें सही सुमेलित है वो यहाँ पर अपने को बताना है। दोस्तों देखिए देखिए कौन सिर्फ और सिर्फ एक ही इसमें सही सुमेलित है, और वो सुमेलित है दोस्तों बुशमैन, और ये हो जाएगा बोत्सवाना, ठीक है, ये संबंधित क्षेत्र है ये बोत्सवाना, ठीक है, और ये बुशमैन क्या है, जनजाति है, ठीक है, और ये कालाहारी मरुस्थल में पाई जाती है ये बुशमैन। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें आंगल अमेरिकन संस्कृति परिमंडल में नहीं सम्मिलित किया जाता है, बताइए। 88 नंबर का प्रश्न है। ओंगल अमेरिकन संस्कृति परिमंडल में सम्मिलित नहीं किया जाता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए मैक्सिको और क्यूबा, ठीक है, इनको सम्मिलित है वो नहीं किया जाता। बाकी कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका को इसमें ओंगल अमेरिकी संस्कृति परिमंडल में सम्मिलित किया गया है, ठीक है। अमेरिका और कनाडा ये तो सम्मिलित हैं, लेकिन क्यूबा और मैक्सिको है वो नहीं है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसमें राइट आंसर दोस्तों तीन और चार है, ये सम्मिलित नहीं है, तो इसमें बिल्कुल सही डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर क्या करना है, विचार करना है, कौन सा कथन है वो अपना इसमें बिल्कुल सत्य है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, देखिए कुलगार्डी ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है, बिल्कुल सही है। कुलगार्डी में सोने का उत्खनन होता है, बिल्कुल सही है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ए और बी दोनों इसमें क्या है, सही है। आगे देखिए नीचे दो वाक्यांश दिए गए हैं, कथन ए और कारण आर दिया गया है, कथन ए और कारण आर दिया गया है। तो इसमें दोस्तों देखिए प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है, जलप्रिय पौधे आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं, दोनों ही दोस्तों बिल्कुल सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण भी करता है। तो इसमें दोस्तों ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश स्थल बाधित है, बताइए कौन सा देश है वो स्थल बाधित है, वो यहाँ पर अपने को बताना है। अच्छा प्रश्न है ये। देखिए दोस्तों इसमें देखिए एक तो है दोस्तों इसमें अफगानिस्तान, ठीक है, एक है दोस्तों इसमें हंगरी और एक है स्विट्जरलैंड। मलेशिया इसमें दोस्तों स्थल बाधित नहीं है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें एक, दो और चार, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें नाइन्टी टू नंबर का प्रश्न है, विश्व के सक्रिय ज्वालामुखियों तथा उनकी अवस्थिति के संबंध में कौन सा युग्म सही नहीं है। तो कौन सा युग्म इसमें सही नहीं है, तो यहाँ पे देखिए क्राकोटोआ जो ज्वालामुखी है ये इंडोनेशिया में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। कोह सुल्तान ये ईरान में पाया जाता है। माउंट एटना ये दोस्तों इटली में पाया जाता है। यहाँ पर मलेशिया है वो गलत दे रखा है। और दोस्तों स्ट्राम्बोली है ये भी दोस्तों इटली में पाया जाता है, ठीक है। ये ली, लीपापी द्वीप पर ये स्ट्राम्बोली है। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित देशों में से किस एक को यूरेनियम सिटी स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है? यूरेनियम सिटी स्थापित करने का जो श्रेय है ये दोस्तों कनाडा को दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। 94 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बातें भारत में विदेशी प्रत्यक्ष रूप से समाविष्ट होंगी? कौन सी बातें भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में समाविष्ट होंगी, बताइए। तो दोस्तों इसमें देखिए, यहाँ पे अपने को क्या करना है दोस्तों, कूट भाषा में क्या करना है, उत्तर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, भारत में विदेशी कंपनियों की सहायक कंपनियां, बिल्कुल सही है, प्रत्यक्ष निवेश में समाविष्ट होंगी, ठीक है। भारतीय कंपनियों में बहुसंख्यक विदेशी इक्विटी धारक धारण है, विदेशी कंपनियों द्वारा अन्य रूप से वित्त पोषित कंपनियां, तो इसमें एक, दो और तीन, तीनों सही है। चौथा इसमें पोर्टफोलियो निवेश, ये गलत दे रखा है, राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक, दो, तीन, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 95 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, किसी मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मूल्य। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, किसी मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मूल्य। ये भी दोस्तों अपने को कूट भाषा में इसका उत्तर देना है, ठीक है। दोस्तों देखिए, विश्व बैंक निर्धारित करता है किसी मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मूल्य, बिल्कुल सही है। संबंधित देश द्वारा प्रदत्त वस्तुओं या सेवाओं को सॉरी सेवाओं की कितनी मांग है से निर्धारित होता है, बिल्कुल सही है। संबंधित देश की सरकार की स्थिरता से निर्धारित होता है, बिल्कुल सही है। संबंधित देश की आर्थिक संभव्यता से निर्धारित होता है, बिल्कुल सही है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ये सभी, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों 96 नंबर प्रश्न है, प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली श्रेणी संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो सही है, ये अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसमें कौन सा सही है।
दोस्तों कूट भाषा में अपने को उत्तर देना है, तो यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, जिसमें से पहला कथन है वो दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, दूसरा तीसरा इसमें सही है। श्रेणी ही वेतन काम करने के नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिश्चित करती है, बिल्कुल सॉरी सुनिश्चित करती थी, और श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था, ये भी दोस्तों इसमें सही है। तो इसमें दो और तीन है वो इसमें बिल्कुल सत्य हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 97 नंबर प्रश्न है, वह संगठन जो कृषि एवं ग्रामीण आवश्यकताओं के लिए ऋण की देखरेख करता है, तो वह कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, वो हो जाएगा दोस्तों अपना इसमें नाबार्ड। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भुगतान संतुलन में निहित होता है, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नहीं यहाँ पे अदृश्य व्यापार, दृश्य व्यापार और ऋण, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अब पैकेजिंग की महत्ता बढ़ गई है क्योंकि, क्योंकि दोस्तों यह उत्पादों को सुरक्षा प्रदान करता है, यह उत्पादकों को आकर्षक बनाता है, यह उत्पादों को की विश्वसनीयता बढ़ाता है। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर ये सभी। आगे देखिए सौ नंबर प्रश्न है, बैंक दर वह दर है जिस पर, बैंक दर वह दर है जिस पर आरबीआई यानी कि वाणिज्यिक बैंकों को उधार देता है। तो इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 101 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, व्यय विधि के माध्यम से जीएनपी की गणना में क्या शामिल नहीं किया जाता? व्यय विधि के माध्यम से जीएनपी की गणना में क्या शामिल नहीं किया जाता? तो बताइए क्या शामिल नहीं किया जाता? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मूल्यह्रास व्यय। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 102 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, विश्व व्यापार संगठन जिसका अंग है वह है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है गेट सदस्यों द्वारा स्थापित एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठक संगठन है ये, ठीक है। तो ये इसका अंग है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। 103 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, भारत जैसा अविकसित देश जो गतिहीनता और मुद्रास्फीति दोनों से बचने को कृत संकल्प है, को अधिक और वृद्धिशील मात्रा में जिसकी प्राप्ति के उपाय करने होंगे वह है, तो वह है दोस्तों वो है कराए। तो इसमें दोस्तों ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा कराए। 104 नंबर प्रश्न है, वर्ष 1928 में गठित समिति द्वारा नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई जिसकी अध्यक्षता मोतीलाल नेहरू ने की थी, जिसमें भारत के भावी संविधान की रूपरेखा तैयार की, की गई थी। नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट का शीर्षक क्या रखा गया था? तो दोस्तों नेहरू रिपोर्ट का जो शीर्षक है वो रखा गया था दोस्तों भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 105 नंबर का प्रश्न है।
स्वच्छ भारत अभियान, सांसद सांसद आदर्श ग्राम योजना, प्रधानमंत्री जनधन योजना और प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना, ये दोस्तों चार योजनाएँ दे रखी है, अपने को इसमें क्रम से बताना है। आरएस लेवल का प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये इनमें से तीन योजना 2014 में प्रारंभ हुई है और एक योजना 2018 में प्रारंभ हुई है। दोस्तों जो किसान सम्मान योजना है ये दोस्तों 1 दिसंबर 2018 में प्रारंभ हुई है ये, तो आप इसको तो अलग रख दीजिए, ये इसमें आगे 2018 लिख दिया साहब, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, स्वच्छ भारत अभियान 2014 में प्रारंभ हुआ, कब? 2 अक्टूबर को, ठीक है, 2 अक्टूबर को स्वच्छ भारत योजना। सांसद आदर्श ग्राम योजना है, यह योजना दोस्तों 11 अक्टूबर को प्रारंभ हुई थी, 11 अक्टूबर 2014। और प्रधानमंत्री जनधन योजना है ये दोस्तों 28 अगस्त को ये प्रारंभ हुई थी। अब यहाँ पे देख लीजिए क्रम और काल क्रमानुसार अपने को यहाँ पर जताना है, तो सबसे पहले आएगा दोस्तों इसमें प्रधानमंत्री जनधन योजना, फिर स्वच्छ भारत अभियान, फिर सांसद ग्राम सॉरी सांसद आदर्श ग्राम योजना और फिर प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना। तो इसमें दोस्तों तीन एक दो चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 106 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान की जैव प्रौद्योगिकी नीति का उद्देश्य है। राजस्थान की जैव प्रौद्योगिकी नीति का उद्देश्य है, तो वो उद्देश्य कौन सा है वो दोस्तों अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही शानदार प्रश्न है, जैव प्रौद्योगिकी से संबंधित है। आपको ये जो पारिस्थितिकी वाला जो टॉपिक है, जैव प्रौद्योगिकी वाला जो टॉपिक है वो भी साथ में पढ़ना है, ठीक है। देखिए राजस्थान राज्य को जैव प्रौद्योगिकी आधारित उद्योग या व्यापार स्थापित करने व उससे विकसित करने के लिए आदर्श क्षेत्र बनाने का प्रयास करना है, बिल्कुल सही है। सरकारी व निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रयासों से राज्य में जैव प्रौद्योगिकी संस्थाओं को स्थापित करना व लगातार उन्नयन करते रहने की चेष्टा करना है, बिल्कुल सही है। और देखिए इसमें जैव प्रौद्योगिकी के लिए मानव संसाधन का विकास करना, ये भी बिल्कुल सही है। राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। 107 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग का स्वामित्व एवं प्रबंधन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा सरकार के द्वारा, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर सरकार। आगे देखिए एन एस ए जी का पूर्ण रूप है, एन एस ए जी का पूर्ण रूप क्या है? तो वो है दोस्तों नैनो साइंस एडविस्टोरी ग्रुप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें 109 नंबर का प्रश्न है, नैनोबाइट्स क्या है? बताइए नैनोबाइट्स क्या है? तो दोस्तों जैव माइक्रो इलेक्ट्रो मैकेनिकल प्रोब है ये, ठीक है, नैनोबाइट्स। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। अच्छा प्रश्न है ये। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 110 नंबर का प्रश्न है, कौन सा मिसाइल दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ब्रह्मोस मिसाइल, ठीक है, मिसाइल दागो और भूल जाओ, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें राजस्थान में विद्यालय विज्ञान क्लब और बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किसके द्वारा करवाया जाता है? राजस्थान में विद्यालय विज्ञान क्लब एवं बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किसके द्वारा करवाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें विज्ञान संचार एवं लोकप्रियकरण प्रभाग, बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किसके द्वारा सूर्य तप का एक भाग सोख लिया जाता है और पृथ्वी की विकृत ऊष्मा का संचरण भी किया जाता है? निम्न में से किसके द्वारा सूर्य तप का एक भाग सोख लिया जाता है और पृथ्वी की विकृत ऊष्मा का संचरण भी किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए किस ताप पर पानी का घनत्व उच्चतम होता है? बताइए किस ताप के ऊपर दोस्तों पानी का घनत्व है वो उच्चतम होता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार डिग्री सेल्सियस पर। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए चंद्रमा पर हुए विस्फोट की गूंज पृथ्वी पर नहीं सुनाई जा सकती, सॉरी नहीं सुनी जा सकती। बताइए चंद्रमा पर हुए विस्फोट की गूंज पृथ्वी पर नहीं सुनी जा सकती क्योंकि, बताइए क्योंकि ध्वनि तरंगों के लिए पदार्थिक माध्यम की आवश्यकता होती है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए लुईस के अनुसार अम्ल वह पदार्थ है जो, लुईस के अनुसार अम्ल वह पदार्थ है जो जो दोस्तों स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करता है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करता है। आगे देखिए इसमें अक्रिय गैसों की संयोजकता है, अक्रिय गैसों की संयोजकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जीरो। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर जीरो होती है। आगे देखिए इसमें चार कण किसके समान होते हैं? ठीक है, यहाँ पे देखिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर इसमें देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें हीलियम नाभिक। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सॉरी अल्फा कण है, ये फोर करनी है, अल्फा कण है, ठीक है। अल्फा कण मिसप्रिंट हो रखी है। अल्फा कण है वो किसके समान होता है? तो ये दोस्तों हीलियम नाभिक के समान। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्ष 1945 में नागासाकी जापान में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोट पदार्थ प्रयुक्त किया जाता है? तो कौन सा विस्फोट पदार्थ प्रयुक्त किया गया था? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें प्लूटोनियम। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर प्लूटोनियम। आगे देखिए, बायोगैस का मुख्य अवयव है, बायोगैस का मुख्य अवयव कौन सा है? तो वो है दोस्तों मेथेन। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मेथेन। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा विषाणु जनित रोग है? तो विषाणु जनित रोग कौन सा है? तो वो है दोस्तों रेबीज। सी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, राजस्थान खिलाड़ियों तथा उनसे संबंधित खेलों के संदर्भ में कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों इसमें कौन सा युग्म है वो सही नहीं है, वो यहाँ पर यहाँ पर अपने को बताना है। दोस्तों हनुमान सिंह है, ये बास्केटबॉल से संबंधित है, बिल्कुल सही है। लीलाराम यादव ये कबड्डी से संबंधित है, सही है। रीमा दत्त ये दोस्तों निशानेबाजी से संबंधित नहीं है, ये तैराकी से संबंधित है। किससे संबंधित है? तैराकी से। और भंवर सिंह है, ये भी तैराकी से संबंधित हैं। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें दिल्ली के प्रथम सुल्तान जिन्होंने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया, तो दोस्तों वो कौन थे? वो थे दोस्तों बताइए, वो थे अलाउद्दीन खिलजी। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें भारत में कौन सी दलीय पद्धति विकसित है? भारत में कौन सी दलीय पद्धति विकसित है? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बहुदलीय। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बहुदलीय। आगे देखिए, स्वयं को दूसरा सिकंदर यानी कि सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान था। स्वयं को दूसरा सिकंदर कहने वाला सुल्तान कौन था? तो वो था दोस्तों इसमें Alauddin Khilji. B number option बिल्कुल सही। आगे देखिए, चारागाह को कहाँ पर पंपास कहा जाता है? यानी कि दोस्तों पंपास घास के मैदान है वो दोस्तों कहाँ पर पाए जाते हैं? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दक्षिणी अमेरिका में। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, नील नदी का स्रोत क्या है? दोस्तों नील नदी का जो स्रोत है वो है इसमें लेक विक्टोरिया। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें वर्ड में कट एंड पेस्ट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? वर्ड में कट एंड पेस्ट करने के लिए कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एडिट मेन्यू। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन है वो किसके समय हुआ था? मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी दोस्तों, अक्का अक, ए का ए क, यानी कि अजात शत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क। तो तीसरी बौद्ध संगीति है वो अशोक के समय हुई थी।
सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने वर्ष 2020 में होने वाले ओलंपिक खेलों की मेजबानी किस शहर को प्रदान की है? तो बताइए कौन से शहर को प्रदान की है? तो ये दोस्तों मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया को ये मेजबानी प्रदान की है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर है, हो जाएगा, याद रखना दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए 130 नंबर का प्रश्न है, प्रतिवर्ष उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों कब? राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है दोस्तों 15 मार्च को उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। आगे देखिए, पहला भारतीय कमांडर इन चीफ था, पहला भारतीय कमांडर इन चीफ कौन था? तो वो था दोस्तों इसमें general K M Cariappa, general K M Cariappa ये पहले भारतीय कमांडर इन चीफ थे। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो असत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो असत्य है, वो यहाँ पर अपने को बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सीधा सा मैं यहाँ पे आपको बता दूं, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसमें संविधान सरकार को निरंकुश शक्तियां प्रदान करता है, ये कथन है, ये संविधान सरकार को निरंकुश शक्तियां प्रदान करता है, ये गलत हो जाएगा इसमें, बाकी तीनों सही हैं। वीडियो स्टॉप करके आप पढ़ सकते हैं। आगे देखिए, नेपाल के सर्वोच्च न्यायालय ने वहां की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त करने का ऐतिहासिक आदेश पारित किया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 12 जुलाई 2021 को नेपाल के सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक ऐतिहासिक आदेश में राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी को शेर बहादुर देउबा को देश का प्रधानमंत्री नियुक्त करने का निर्देश दिया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, वर्ष 2021 के लिए जापान का प्रतिष्ठित पुरस्कार ग्रैंड फुकुओका प्राइज किस भारतीय व्यक्तित्व को प्राप्त हुआ है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें किसे, तो दोस्तों ये पी साईनाथ को प्राप्त हुआ है। किसे? पी साईनाथ को ये प्राप्त हुआ है, ठीक है, ग्रैंड फुकुओका प्राइज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए 35 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे देखिए प्रत्येक वर्ष 30 जून को विश्व सोशल मीडिया दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। इसकी जो शुरुआत है वो 2010 में हुई थी, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसमें दोनों ही सही है, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अब अपने पंद्रह क्वेश्चन है वो रीजनिंग और मैथ से संबंधित पूछे जाएंगे। तो दोस्तों नॉर्मली इंसान है वो रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन है वो नहीं भी कभी पढ़ावाना तो भी वो कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए सी है वो तीन नंबर पे है और एस कितने नंबर पर है, तो ये दोस्तों सॉरी यहाँ पे देखिए सी और बी, ये देखिए सी और बी दे रखा है, ठीक है।
कट में सी और एस टी बी के अंदर बी, ठीक है, क्या हो रहा है, माइनस एक हो रहा है साहब, ठीक है। यू और टी में इसमें भी दोस्तों माइनस एक हो रहा है और टी और एस में इसमें भी दोस्तों माइनस में एक हो रहा है, यानी कि सब में माइनस एक एक हो रहा है। तो अपने को भी ऐसा ही करना है साहब। देखिए सी में माइनस एक किया, क्या आ गया बी, ओ में एक माइनस किया तो एन आ गया, यू में एक माइनस किया तो दोस्तों इसमें टी आ गया, तो टी एन बी किसमें है, ये रहा S Q T N B, ये अपना राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सॉरी इसमें और भी है, टी एन बी इसके अंदर भी है, ठीक है। और देख लीजिए दोस्तों आर में एक माइनस किया तो दोस्तों क्या आएगा क्यू, ठीक है, तो इसमें ये आएगा दोस्तों S Q T N B, इसका right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जिस प्रकार रसोई स्टोव से संबंधित है उसी प्रकार कार्यालय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो ये दोस्तों संबंधित है किससे बताइए, ये मेज के उपयोग से संबंधित है। तो दोस्तों इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पर देखिए ब्लड रिलेशन से संबंधित प्रश्न है। देखिए एक्स और वाई भाई भाई है, एक्स और वाई क्या है, भाई भाई है, तो ये एक्स और ये वाई क्या है, भाई भाई। आर वाई का पिता है, आर है वो क्या है, ये वाई का पिता है, ठीक है, फादर है, ठीक है। एस टी का भाई है, एस है वो टी का भाई है और एक्स का मामा है, एक्स का क्या है, मामा। एस एस है वो एक्स का मामा है और टी का क्या है, ये भाई है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए टी का आर से क्या संबंध है, टी का आर से क्या संबंध है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आर है, ये क्या है पिता, तो ये इसकी क्या हो गई, टी क्या हो गई, वो हो जाएगी दोस्तों इसमें पत्नी, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो टी आर की पत्नी है, टी है वो आर की क्या है, पत्नी, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये नॉर्मल क्वेश्चन है, कर सकते हैं आप। जैसे कि यहाँ पे देखिए व्यवस्थित बता, बताना है यहाँ पे, यानी कि आर ए एच के एस दे रखा है, इसका अपने को अर्थपूर्ण शब्द बनाना है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ अर्थपूर्ण शब्द कौन सा बनेगा, SAARC, H S H S H A R K, ठीक है, इन सभी को मिलाकर और ये सार्क शब्द बनता है यहाँ पे, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा पाँच सौ बत्तीस चौदह, ठीक है, ये कोड है इसका।
जिसका जो कोड है वो यहाँ पे लिखना है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, महिला डॉक्टर और माँ के बीच संबंध को बताना था, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए, ये माँ है और ये क्या हो जाएगा, इसमें महिला हो जाएगा, ठीक है। और ये इन दोनों के अंदर से काटेंगे तो दोस्तों ये डॉक्टर हो जाएगा, यानी कि कुछ माँ है वो डॉक्टर है और कुछ महिलाएं भी डॉक्टर हैं, ठीक है। तो इसमें ये एक डायग्राम बनेगा। तो इसमें राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नहीं दे रखे हैं, ठीक है। बाकी नॉर्मल क्वेश्चन है दोस्तों, रीजनिंग के क्वेश्चन है, आप कर सकते हैं, कोई ज़्यादा खास नहीं है। एक दो क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे तो बाकी आप वो भी कर, कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर एक स्कूटर की कीमत बीस, कीमत की बीस प्रतिशत छूट पर खरीदता है और कीमत से बीस प्रतिशत अधिक पर बेचता है, तो लाभ कितना हुआ उसे। तो दोस्तों सीधा सा है, यहाँ पर पचास प्रतिशत का इसमें क्या हुआ, लाभ हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का right answer D number option हो जाएगा। नॉर्मल क्वेश्चन है जो आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये आज का अपना मॉडल पेपर है वो यहीं समाप्त करते हैं और एक मॉडल पेपर आज और आएगा। अगर आपने पिछले जो चार मॉडल पेपर हैं वो नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा। फोल्डर का नाम है RAS Pre Model Paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके मॉडल पेपर का टेस्ट अवश्य दें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।